सचिन एक तस्वीर मैं दिखाना चाहता हूँ आपको, इस तस्वीर में आप हैं, कॉंग्रेस पार्टी में एक जमाने में आपके बड़े करीबी दोस्ते वो सब हैं, ये दोस्त कहते हैं, सचिन बेवाता निकला, हम सब बीजेपी में चले गए, ये कॉंग्रेस में रह गा। आर्किन सिंग, मिलिन देवराप, जोतराज सिंधिया, पिछले सभी बारी-बारी वफा तो पार्टी से हैं ना, उसको तो निवाया है, अब दूसरा, हर वेक्ति, किसी का भी दोस्त, किसी का भाई हो, हर इंसान को ये छूट है, कि वो किस विचार धारा में अपना काम करना चाहता है, किस दल को जन करना चाहता है, और ऐसे सैंकडों धारन है, कोई लोग पार्टी छोड़ गए, कोई जॉइन कर गए, ये वेक्तिकर निर्णे होता है, और समय बताएगा, कि किस का कौन सा निर है, रजज़ जी, आपने ये तीन, चार, पांच लोगों का नाम दिखा के मुझसे कहा, कि ये सब अलग-अलग कॉंगेस पार्टी छोड़ गए, सवाल मुझसे पूच रहे हैं, लेकिन जब टप्पिल सिब्बल जी, गुलाम निव एजाद जी, कैपनो मिंदर सिंग जी प उससे कहा जाता है, 24 गंटे मोधी को गाली दो, अब जो विक्ती पार्टी छोड़ गया, वो अपने स्टैंड को जिस्टिफाय करने के लिए कुछ ना कुछ तो बोलेंगे, पहली बात, यही बात मिलिन देवराव ने भी कही है, हमसे कहा जाता है कि हर बात पर मोधी को गाल नहीं हो कि हमें कभी कुछ बोला जाता है, लेकिन विपक्ष में रहकर एक constructive criticism करना चाहिए, मुद्दों पर, सिदान्त पर, issues पर, public interest में हम लोगों को बात रखनी चाहिए, क्योंकि यही एक जुलन्त democracy के पहचान है, अगर हम सब में हान जी, हान जी कहते रहें, तो काय का व करना हम आएंगे, अब सब लोग एकी बात बोले हैं, सभी हाँ बोलते रहें, तो पर क्या विपक्ष क्या democracy है, लेकिन बात को बोलना को गलत नहीं है, ये बात सच है, कुछ लोग Congress Party छोड़कर गए हैं, लेकिन बहुत सो लोग Party जोईन भी कर रहे हैं, अलग-अलग लोगो काम करने में कभी संकोच नहीं किया, और जब मुझे कोई काम मिल जाता है, फिर मैं उसको पूरा करके छोड़ता हूं, और पूरी ताकत से करता हूं और मैं कभी पीछे मुड़के देखता नहीं हूं, क्योंकि मैं मानता हूं कर्मी पूजा है,